Assalamualaikum. Dear student, today we will start lesson 2 of unit 4. Hash 22. Our classwork is read and explain book page number 29 till 30. Book page number 29 पे हमारा चैप्टर है transport. Any means that we use to move from one place to another is called transport. एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए हमें ट्रांसपोर्ट की नीड पड़ती है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप स्कूल आते हैं और आपका घर स्कूल से करीब है तो आप बाय वॉक आएंगे, मींस के पैदल आएंगे। इसी तरीके से अगर आपका घर अगर अगर आपका घर स्कूल से दूर है तो आप बाय वैन या तो फिर बाय बस आएंगे। सपोज़ अगर आप अपने कज़न से मिलने के लिए आउट ऑफ कंट्री जाते हैं तो आप एरोप्लेन या तो फिर शिप के ज़रिए जाएंगे। या अगर आप किसी फ्रेंड से मिलने के लिए किसी दूसरे सिटी में जाते हैं तो आप बाय बस या तो फिर बाय ट्रेन जाएंगे। तो ये सब जो हैं वो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट हैं। ट्रांसपोर्ट तीन तरह की होती हैं, land transport, water transport and air transport. तो आज हम पढ़ेंगे लैंड ट्रांसपोर्ट के बारे में। Machine which take us from one place to another on land are called vehicles. ऐसी मशीन जो एक जगह से दूसरी जगह हमें पहुंचाने में मदद देती हैं, मदद करती हैं, हमें एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाती हैं, उसे हम कहते हैं vehicles. Some vehicles are driven by forward by engine. Some vehicles मतलब कि कुछ गाड़ियां जो हैं वो इंजन के थ्रू चलती हैं और इंजन जो है वो रन करता है पेट्रोल, डीजल या तो फिर सीएनजी से। इसी तरीके से कुछ गाड़ियां जो हैं वो इलेक्ट्रिसिटी यानी कि बिजली से चलती हैं। आपने अक्सर रोड पे कार देखी होगी। The car is a vehicle. आपने रोड पे कार तो देखी ही होगी, लेकिन कार के पार्ट्स आपको नहीं पता होंगे। तो इस डायग्राम में कार के ये सारे बहुत सारे पार्ट्स ये कार के पार्ट्स हैं, ठीक है। रूफ जो कि कार की छत को कहते हैं, बूट कार का पिछला हिस्सा, एग्जॉस्ट पाइप इंजन रन करता है तो उससे जो गैस पैदा होती है वो इस पाइप के ज़रिए बाहर निकलती है। ये है tyre, wheel, side mirror, mudguard. Mudguard हम कहते हैं व्हील के ऊपर हिस्सा होता है, ये कार को कीचड़ वगैरह से बचाता है। Bumper, headlights, radiator, engine, bonnet. Bonnet हम कहते हैं कार के कार का अगला हिस्सा, इसे हम इंजन का ढक्कन भी कह सकते हैं। वाइंड स्क्रीन आगे का शीशा, रियर व्यू मिरर और स्टीयरिंग व्हील। स्टीयरिंग व्हील जिससे हम कार ड्राइव करते हैं। तो ये सारे जो हैं वो कार के पार्ट्स हैं।
जितने भी व्हीकल्स हैं जो इंजन से चलते हैं उन सबको डीजल, सीएनजी, ऑयल की नीड पड़ती है, क्योंकि क्योंकि जो ये इंजन है वो डीजल, पेट्रोल या तो फिर सीएनजी से रन करता है। तो ये इंजन अपना, अगर हम ये सीएनजी, डीजल और पेट्रोल वगैरह उसमें इन करते हैं तो ये इंजन अपना वर्क करता है, ठीक है। इसी तरीके से ये सारी व्हीकल्स जो हैं ये भी लैंड पर चलती हैं और ये सब इंजन से चलती हैं। Auto, scooter, motorcycle, jeep, truck, bus and tanker, ये सब जो हैं वो ये सब जो हैं वो इंजन से चलती हैं। पेट्रोल, फॉर एग्जांपल टैंकर हम उसे कहते हैं जो कोई लिक्विड वाली चीज़, for example for example petrol, पानी एक जगह से दूसरी जगह को दूसरी जगह पहुंचाते हैं तो वो टैंकर के ज़रिए पहुंचाते हैं, ठीक है, इसे हम कहेंगे tanker.
Some vehicle do not have an engine. कुछ व्हीकल्स में, कुछ ऐसी व्हीकल्स भी हैं जिनमें इंजन नहीं होता, वो इंजन के बगैर चलती हैं, फॉर एग्जांपल बाईसाइकिल। इसी तरीके से ये सारी व्हीकल्स हैं जिन्हें ना इलेक्ट्रिसिटी की नीड है और ना ही इंजन की। उसमें है a horse carriage, a tonga, a hand cart, a bullock cart.
Hash twenty two में जो हमारा नेक्स्ट क्लास वर्क है वो है do exercise A, book page number thirty four. Number one, a vehicle with two wheels and an engine. ऐसी व्हीकल जिसके दो व्हील और एक इंजन हो। Motor bike, a means of transport that flies and carry many people. ऐसी ट्रांसपोर्ट जो उड़ती उड़ती हो और बहुत सारे पीपल को कैरी करती हो, which is aeroplane. A vehicle pulled by a horse, ऐसी व्हीकल जिसे हॉर्स पुल करता हो, tonga. A vehicle with three wheels and an engine, ऐसे व्हीकल्स जिसके तीन व्हील्स हों और एक इंजन हो, which is auto. A vehicle used by farmers to carry goods and to pull a plough, ऐसे व्हीकल्स जो फार्मर्स अपना माल रखने के लिए यूज़ करते हैं उसे हम कहते हैं ट्रैक्टर, या वो ट्रैक्टर यूज़ करते हैं या बुलक कार्ट। ये काम आप बुक में कर लेंगे। एंड then इसके बाद हमारा हैश ट्वेंटी टू में होमवर्क है। Read and explain book page number twenty nine till thirty. Twenty nine till thirty की आप रीडिंग कर लेंगे। And learn question answer one and two. Question answer one and two आप याद कर लेंगे। Thank you.